जी हाँ दोस्तों, बजट में इस तरह की भूल आपको कभी अमीर नहीं बनने देगा। और यही बात मिस्टर robert kiyosaki अपनी book increase your financial IQ इस बुक के चैप्टर फाइव में financial iq नंबर थ्री के अंतर्गत बताते हैं कि किस तरह से अगर आप जो बजट है उसमें इस तरह की भूल करते हैं तो ये भूल कभी आपको अमीर नहीं बनने देगा। इसके विपरीत अगर आप इस भूल को ठीक करते हैं और सही तरह से बजट बनाते हैं और इस भूल को अवॉइड करते हैं तो आप फाइनेंशियली काफ़ी सक्सेसफुल हो सकते हैं। तो दोस्तों आइए इस वीडियो में जानते हैं कि मिस्टर robert kiyosaki आखिर किस भूल की बात कर रहे हैं। तो दोस्तों सीधे सीधे अगर बात किया जाए तो मिस्टर robert kiyosaki ये बताते हैं कि अक्सर लोग बजट के अंदर जो सेविंग्स और इन्वेस्टमेंट होता है उसे सबसे आखिरी में रखते हैं। यानी बजट बनाते समय जो सबसे बड़ी मिस्टेक होती है वो ये होती है कि लोग अक्सर बजट के अंदर जो सेविंग्स और इन्वेस्टमेंट को सबसे आखिरी प्रायोरिटी देते हैं और ये एक बहुत ही बड़ा मिस्टेक है। जैसे कि आप देखेंगे कि बजट में दो कॉलम होते हैं, पहला कॉलम होता है इनकम का और दूसरा कॉलम होता है एक्सपेंस का। और अक्सर लोग एक्सपेंस कॉलम के अंदर जो खर्च है वो सबसे पहले लिखते हैं, खर्च को सबसे पहले प्रायोरिटी देते हैं और जो सेविंग्स और इन्वेस्टमेंट होता है उसे सबसे आखिरी प्रायोरिटी देते हैं। और ये एक सच में बहुत बड़ा मिस्टेक है, क्योंकि दोस्तों होता ये है कि इस तरह की मिस्टेक से, इस तरह की प्रैक्टिस से अक्सर हमारे पास खर्च करने के बाद इतने पैसे बचते ही नहीं है कि हम सेविंग्स और इन्वेस्टमेंट को प्रॉपर तरीके से कर सकें। और जब हम सेविंग्स और इन्वेस्टमेंट प्रॉपर तरीके से नहीं कर पाते तो हमारे पास कोई ऐसा एसेट क्रिएट ही नहीं हो पाता जो एसेट हमें इनकम दे सके, पैसिव इनकम दे सके। और जब हमारे पास कोई ऐसा एसेट नहीं होता जहाँ से हमें इनकम मिल सके तो हमारी जो इनकम है वो लिमिटेड ही होती है, वो हमारे नौकरी से मिलने वाले इनकम या फिर बिजनेस से मिलने वाले इनकम तक ही सीमित होती है। हमारे पास कोई एक्स्ट्रा इनकम दूसरे इनकम के सोर्स बन ही नहीं पाते हैं। और जब दूसरे इनकम के सोर्स बन नहीं बन पाते हैं तो हमें अपने इनकम के अंदर बहुत मुश्किल से गुजारा करना पड़ता है। और ये एक बहुत बड़ा मिस्टेक है जो अक्सर लोग करते हैं। तो दोस्तों इसीलिए मैंने आपको शुरुआत में कहा कि अगर आप बजट बनाते समय इस तरह की मिस्टेक करते हैं तो इस मिस्टेक से आपके लिए फाइनेंशियली स्टेबल होना, फाइनेंशियली सक्सेसफुल होना काफ़ी मुश्किल हो सकता है। और सच में अगर आप फाइनेंशियली सक्सेसफुल होना चाहते हैं तो आपको बजट के अंदर सबसे पहले जो प्रायोरिटी देनी है वो देनी है सेविंग्स और इन्वेस्टमेंट को। जी हाँ, अगर आप सेविंग्स और इन्वेस्टमेंट को सबसे पहले प्रायोरिटी देते हैं तो इस तरह से आप जल्द ही अपने लिए ऐसा कोई एसेट क्रिएट कर लेंगे जहां से आपको रेगुलर इनकम मिल सके, जिससे कि आपकी जो आमदनी है, मंथली आमदनी है, वो बढ़ सके। और जब आपकी आमदनी बढ़ेगी, जब आपके पास आमदनी के दूसरे सोर्सेज भी होंगे तो आपकी जो फाइनेंशियल हालत है वो ज़रूर सुधर जाएगी और फिर इस तरह से आपके लिए रिच बनना, अमीर बनना आसान हो सकता है। मिस्टर कियोसाकी ये भी कहते हैं कि ये जो मिस्टेक है कि हम अपने बजट के अंदर जब सेविंग्स और इन्वेस्टमेंट को आखिरी प्रायोरिटी देते हैं तो वास्तव में ये दो बहुत ही बेसिक नियमों के खिलाफ होता है। पहला नियम income minus saving equal to expense, इस फॉर्मूले के खिलाफ है, क्योंकि हम यहाँ पे एक्सपेंस को पहले रख रहे हैं और सेविंग्स को बाद में रख रहे हैं। और दूसरा नियम पेइंग योर सेल्फ फर्स्ट, यानी सबसे पहले आपको खुद के लिए, खुद की संपत्तियों के लिए आपको पे करना है, वो भी आप नहीं कर रहे हैं क्योंकि आप सेविंग पहले नहीं कर रहे हैं, पहले आप एक्सपेंस कर रहे हैं।
तो जब आप इन दो बहुत ही महत्वपूर्ण नियमों के खिलाफ जाते हैं, खिलाफ काम करते हैं, तो ये आपके फाइनेंशियल कंडीशन के लिए काफ़ी बुरा साबित होता है और लॉन्ग रन में ये आपके खिलाफ काम करते हुए आपको बहुत सारे फाइनेंशियल प्रॉब्लम में फंसा देता है। तो अगर आप इस तरह के फाइनेंशियल प्रॉब्लम में नहीं फंसना चाहते हैं और अगर आप सच में अमीर बनना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको अपने बजट में सेविंग्स और इन्वेस्टमेंट्स को प्रायोरिटी देना सीखना होगा। और जब आप सेविंग्स और इन्वेस्टमेंट्स को प्रायोरिटी देते हैं तो इसका मतलब ये है कि आप इन दोनों बेसिक फार्मूलों income minus saving equal to expense इसका भी पालन कर रहे हैं और पेइंग योरसेल्फ फर्स्ट इसका भी पालन कर रहे हैं। और जब आप अपने बजट में इन दो बेसिक नियमों को फॉलो करते हैं तो ये आपकी फाइनेंशियल कंडीशन के लिए बहुत ही अच्छे तरीके से काम करता है और आपको रिच बनने में, आपको फाइनेंशियली सक्सेसफुल होने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। और दोस्तों, इस चैप्टर में बजट के बारे में बताते हुए मिस्टर कियोसाकी कहते हैं कि बजट का मतलब वास्तव में एक प्लान होता है जो आपकी आमदनी और आपके खर्च के बीच में तालमेल बिठाने का काम करता है। और साथ ही साथ आपको बजट के बारे में ध्यान रखना चाहिए कि बजट दो तरह के होते हैं। पहला होता है बजट डेफिसिट और दूसरा होता है बजट सरप्लस। और आपको हमेशा ये जो दूसरा बजट है, बजट सरप्लस, इसके लिए काम करना है। आपको कभी भी ऐसा बजट नहीं बनाना है जहाँ पे आपके जो खर्च हैं वो ज़्यादा हो और आपकी जो इनकम है वो कम हो। हमेशा आपका बजट ऐसा होना चाहिए कि आपका इनकम ज़्यादा हो और आपका जो खर्च है वो कम हो। अगर आपकी फाइनेंशियल कंडीशन आज सही नहीं है और आप जो बजट बना रहे हैं उसमें खर्च ज़्यादा दिख रहे हैं और आपका इनकम कम दिख रहा है, तो आपको अपनी इनकम को बढ़ाने के लिए जो भी आप कर सकते हैं वो आपको करना चाहिए। और सबसे पहले आपको अपनी इनकम बढ़ाने की जो प्रायोरिटी है वो सेट करनी चाहिए। और जब आपकी इनकम बढ़ेगी तो फिर आप अपने एक्सपेंस को कंट्रोल करके आप जो अपना बजट है वो बजट सरप्लस में लेके जा सकते हैं और आप यहाँ पे बजट डेफिसिट से निकल सकते हैं। तो दोस्तों, याद रखिए कि आपको फाइनेंशियली सक्सेसफुल होने के लिए आमदनी ज़्यादा और खर्च कम रखना है और हमेशा आपका जो बजट है उसमें सरप्लस होना चाहिए और आपका जो सेविंग्स है और इन्वेस्टमेंट है वो रेगुलर होना चाहिए। और दोस्तों, इसके बाद मिस्टर कियोसाकी बजट के बारे में चार बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप्स देते हैं, जिसमें सबसे पहला ये है कि आपको बजट के अंदर जो सेविंग्स और इन्वेस्टमेंट है इसको हमेशा एक इंपॉर्टेंट एक्सपेंस समझना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, आपको सेविंग्स और इन्वेस्टमेंट को एक बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही महत्वपूर्ण खर्च समझना है और बजट में सबसे पहले इसको प्राथमिकता देना है। जैसा हमने शुरुआत में बात की कि यही वो मिस्टेक होता है जो लोग करते हैं, लेकिन आपको ये मिस्टेक नहीं करना है। आपको अपने बजट के अंदर सेविंग्स को और इन्वेस्टमेंट को सबसे पहले रखना है। यकीन मानिए कि इस छोटे से चेंज से आपकी जो फाइनेंशियल लाइफ है वो काफ़ी हद तक बदल सकती है। और दोस्तों, बजट के बारे में जो दूसरा टिप्स मिस्टर कियोसाकी देते हैं वो है ट्रैकिंग स्पेंडिंग हैबिट। जी हाँ दोस्तों, बजट के द्वारा हम अपनी जो स्पेंडिंग हैबिट है, जो भी हमारी खर्च करने की आदतें हैं, वो हम ट्रैक कर सकते हैं।
और अपने खर्चों को ट्रैक करना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि दोस्तों समय और पैसे कहाँ खर्च किए जा रहे हैं ये देखकर हमारा भविष्य तय हो सकता है। तो आप जो भी बजट बनाइए उसके ऊपर अपनी नज़र बनाए रखिए कि आपका जो पैसा है वो कहाँ खर्च हो रहा है। अगर आप देख पा रहे हैं कि आपका पैसा सही जगह पे खर्च हो रहा है, ऐसी जगहों पे खर्च हो रहा है जिससे कि या तो एसेट बन रहा है या फिर जो आपको फ्यूचर में प्रॉफिट दे सकता है, जहाँ से फ्यूचर में आपको लाभ हो सकता है, तो आपका फ्यूचर काफ़ी ब्राइट माना जाएगा। लेकिन दूसरी तरफ अगर आप ये देखते हैं अपने बजट के अंदर कि आपका जो पैसा है वो कुछ यूँ ही फालतू की चीज़ों पे या यूँ ही ऐसी चीज़ों पे खर्च हो रहा है जिससे कि आपको फ्यूचर ग्रोथ नहीं होने वाला है, तो, तो ऐसे में कहा जा सकता है कि आपका फाइनेंशियल फ्यूचर काफ़ी प्रॉब्लम में हो सकता है। तो बजट को ट्रैक करते हुए उसमें सही समय पर सुधार करके आप अपने फ्यूचर को भी कंट्रोल कर सकते हैं। अदरवाइज़ अगर आप सही समय पर अपने बजट पे ट्रैक नहीं करते हैं, अपने एक्सपेंस पे ट्रैक नहीं करते हैं कि आपका पैसा और आपका समय कहाँ खर्च हो रहा है, तो ऐसे में आपका जो फ्यूचर है वो कहाँ जाएगा इसके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता। तो दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लेसन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप है मिस्टर कियोसाकी की तरफ से कि आपको अपने बजट के ऊपर नज़र रखनी चाहिए, ट्रैक करना चाहिए और ये देखना चाहिए कि क्या आप सही जगह पे अपना समय और पैसा खर्च कर रहे हैं या नहीं। और दोस्तों इसके बाद से जो अगली टिप है वो ये है कि आपको कभी भी कोई लग्जरी आइटम, जैसे कि अगर आप मान लीजिए कि अपने लिए बहुत अच्छी गाड़ी खरीदना चाहते हैं, अपनी फेवरेट कार खरीदना चाहते हैं, तो क्योंकि कार एक लाइबिलिटीज़ है तो इस लाइबिलिटीज़ के लिए सबसे पहले आपको एक एसेट बनाना चाहिए जिस एसेट से आपको इतना इनकम हो कि वो इस लाइबिलिटीज़ को पूरा कर सके, वो इस लाइबिलिटीज़ का जो खर्च है वो उठा सके। यहाँ पर मिस्टर robert kiyosaki अपना खुद का एग्जाम्पल देते हुए बताते हैं कि जब उन्हें बेंटले कार लेनी थी तो इस कार के लिए उनके पास कैश अवेलेबल था दो लाख डॉलर, लेकिन डायरेक्टली उन्होंने दो लाख डॉलर में वो कार नहीं खरीदा, बल्कि वो दो लाख डॉलर उन्होंने अपने स्टॉक ब्रोकर को दिया और उस स्टॉक ब्रोकर की हेल्प से उन्होंने ऐसा एसेट बनाया जहां से उनको दो लाख डॉलर एक्स्ट्रा मिल गए अगले एक साल के अंदर ही। और फिर उन्होंने अपना जो कार है, मनपसंद कार है, वो खरीद लिया और उनके पास जो कैश जो उनका पहले अवेलेबल था दो लाख डॉलर वो उनके पास ही रहा। उस दो लाख डॉलर से उन्होंने अगला दो लाख डॉलर बनाया और उस अगले दो लाख डॉलर से उन्होंने वो कार खरीद ली। तो इस तरह से आप देखेंगे कि उनके पास जो एसेट पहले से था दो लाख डॉलर कैश, वो ऑलरेडी उनके पास अभी भी है और उनके पास एक कार भी हो गई। तो उन्होंने अपना जो पैसा है वो खर्च भी नहीं किया और उनकी जो कार है वो भी उनके पास आ गई। तो कुछ ऐसा आप भी कर सकते हैं कि जब भी आपको कोई ऐसी मनपसंद चीज़ खरीदनी हो, लग्जरी आइटम खरीदना हो, तो आपके पास जो भी कैश अवेलेबल हो तो डायरेक्टली उस कैश से उस चीज़ को ना खरीद के उस कैश को आपको इस तरह से इन्वेस्ट करना है, इस तरह से कुछ ऐसी चीज़ करनी है ताकि आपके उस इन्वेस्टमेंट से इतना पैसा आ जाए कि आप उस नए आइटम को जो भी आप चाहते हैं वो खरीद सकें। तो इस तरह से आप देखेंगे कि आपका एसेट भी सेफ है, एसेट भी आपने बना लिया और साथ ही साथ आपने जो आपके पसंद की चीज़ थी वो भी खरीद लिया और इसके लिए आपको अपना कुछ भी अलग से खर्च नहीं करना पड़ा। तो दोस्तों ये भी एक बहुत बड़ा लेसन है जो आपको ध्यान में रखना चाहिए। और दोस्तों इसके बाद से बजट के बारे में जो अगली टिप मिस्टर कियोसाकी बताते हैं वो है spend wisely to get rich. और ये कुछ पहले टिप से मिलता जुलता है कि आपको जो खर्च करना है वो बहुत ही होशियारी से, बहुत ही समझदारी से करना है और आपको हमेशा ऐसी चीज़ों पे खर्च करना है जिससे कि आपका जो सेल्फ ग्रोथ हो, वो होता हो, आपका जो फ्यूचर ग्रोथ हो वो संभव हो, आप अगर कुछ एसेट बना सकते हो तो वो बन सकता हो। तो ऐसी चीज़ों पे अगर आप खर्च करते हैं, वाइजली खर्च करते हैं, तो ये आपके फाइनेंशियल कंडीशन के लिए, आपके फाइनेंशियल फ्यूचर के लिए काफ़ी बेहतर हो सकता है। तो दोस्तों ये थे कुछ इंपॉर्टेंट लेसन जो कि मिस्टर कियोसाकी ने इस बुक के चैप्टर 5 में financial IQ budget your money के अंतर्गत बताया हुआ है। तो अगर आप इसको डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो आप इस बुक को अमेजोन से खरीद सकते हैं, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के नीचे मिल जाएगा। तो आई होप कि आपको इस वीडियो से जो इंपॉर्टेंट लेसन है वो तो जरूर समझ में आ ही गए होंगे। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करिए, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन भी जरूर प्रेस करिए ताकि आप हमारे आने वाले वीडियोज़ को मिस ना कर सकें। तो दोस्तों अंत में इस वीडियो को पूरा देखने के लिए और हमारे साथ बने रहने के लिए आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।